हम बनाएंगे NAVRATRI SPECIAL एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन ऐसी मज़ेदार सी tasty सी रेसिपी जिसको आप टी टाइम में, लंच टाइम में या ब्रेकफास्ट टाइम में जब आपका मन करे इसको बनाएं और इन्जॉय करें। तीनों रेसिपी इतनी आसान है, इतनी simple है कि आप जब आपका मन करेगा 10 मिनट में हर रेसिपी तैयार हो जाएगी। और इसके लिए ना तो हमें पहले से कोई तैयारी करनी पड़ेगी, झटपट में किचन में जाएं और फटाफट से इस रेसिपी को तैयार कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इन मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना। सबसे पहले हम बनाएंगे sabudana vada, वो भी बिना साबूदाना भिगोए। इसके लिए गैस पर मैंने एक पैन रखा है और इसमें डाला है एक कप साबूदाना। साबूदाना मोटा या पतला कोई सा भी हो, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। साबूदाना को 3 से 4 मिनट हम बिल्कुल लो फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे ताकि इसको पीसने में आसानी हो और आराम से पिस जाए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसका एक पाउडर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर जो ये साबूदाना है बिल्कुल बारीक पाउडर तैयार नहीं होगा, हल्का हल्का इसके अंदर दाना रहेगा। जितना लेकिन ये पिसता है उतना बारीक आप पीस लें, बाकी जो थोड़ा बहुत दाना रह जाएगा उसकी कोई दिक्कत नहीं है। इसको साइड में रखेंगे और हम यहाँ पर लेंगे 4 आलू। इन 3 रेसिपी के लिए हमने टोटल 4 आलू यूज़ किए हैं। एक आलू हम एक रेसिपी में यूज़ करेंगे और एक रेसिपी में हम 2 आलू यूज़ करेंगे। अब हमने जो साबूदाना था उसको तो पीस के रख लिया, हमने साथ में लिया है एक आलू और इसको अच्छी तरह छीलने के बाद वॉश कर लिया है। वॉश के बाद मैंने काट के इसको भी ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका भी एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। थोड़ा सा पानी मिलाएंगे ताकि पीसने में आसानी हो और इसका भी एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने साबूदाना भिगोया नहीं है, तो अब क्या करना है, जो हमने साबूदाना पीस के रखा है उसके अंदर जो हमने आलू पीस के रखे थे इन दोनों की हम पेस्ट में मिक्स कर देंगे और जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे और वापस से इसको 1-2 बार चर्न कर लेंगे ताकि साबूदाना और जो आलू हैं आपस में मिक्स हो जाएं। यहाँ पर मैंने जार थोड़ा छोटा लिया था, आप थोड़ा बड़ा जार लें और ज़रूरत लगे थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर आप इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लें। इसका जो हमने घोल बनाना है सेम वैसे ही बनाना है जैसे हम दही भल्ले के लिए दाल पीसते हैं और एक उसका एक गाढ़ा सा घोल हम तैयार करते हैं और उसको फेंटने के बाद हम उसको इतना फ्लफ़ी बना देते हैं। तो हमने ठीक वैसा ही इसका जो घोल है वो तैयार करना है। ना तो ये घोल बिल्कुल पतला होना चाहिए और ना ही बहुत गाढ़ा। और ज़रूरत लगे तो हम थोड़ा सा इसमें पानी मिला देंगे, 1 से 2 चम्मच हम इसमें पानी मिलाएंगे और इसको 2 से 3 मिनट तक लगातार फेंट लेंगे ताकि जो साबूदाना है वो थोड़ा सा फूल भी जाएगा, आलू जो और साबूदाना आपस में जब मिक्स होंगे थोड़ा सा फूल जाएंगे और जो हमारे जो हम ये वड़ा बनाएंगे बहुत ही tasty और फ्लफ़ी बनेंगे। अब हमने 5 मिनट इसको रेस्ट के लिए रखा। उसके बाद मैंने इसमें डाला आधा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच मैंने इसमें डाला सेंधा नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक गाजर जिसको मैंने ग्रेट कर लिया था, और साथ में एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें डाला है ग्रीन हरी हरी मिर्च जो होती है उसको बारीक चॉप करके वो डाला है। कुछ कड़ी पत्ते उनको भी बारीक बारीक चॉप करके इसके साथ मिक्स कर दिया है। इसमें से आप जो भी चीज़ व्रत में नहीं खाते आप उसको छोड़ सकते हैं और इसको हमने आपस में मिक्स कर लेना है। देखिए हमारा घोल कुछ इस तरह का तैयार हुआ है, ना तो ये बिल्कुल टाइट है और बिल्कुल थोड़ा सा सॉफ्ट है और इसको हम हाथ से आराम से इसकी बॉल्स को तैयार कर सकते हैं। गैस पर हमने रखा है कढ़ाई में तेल डालने के लिए। तेल यहाँ पर मैंने पीनट ऑयल यूज़ किया है और तेल को अच्छा तेज़ गरम कर लेना है। जब तेल तेज़ गरम हो जाएगा तभी हम इसको वड़ों को इस इसके तेल के अंदर डालेंगे, क्योंकि अगर तेल हल्का हम इस यहाँ पर हमने वैसे हम फ्राई जब भी करते हैं तो मीडियम फ्लेम पर करते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें मीडियम नहीं बल्कि हाई फ्लेम पर करना है, क्योंकि साबूदाना कुक होने में थोड़ा सा टाइम लेगा। आलू भी हमने इसमें कच्चा डाला है और अगर तेल मीडियम होगा तो ये जो वड़े हैं जब हम कढ़ाई में डालेंगे तो ये नीचे चिपक सकते हैं, इसलिए तेल को अच्छा गर्म कर लें, उसके बाद ही इसके अंदर वड़े डालें। और हल्का सा अगर ये वड़े चिपक भी जाते हैं तो दो मिनट इसको ऐसे ही रहने दें और दो मिनट के बाद आप जब पलट इसको पलटेंगे तो इजीली पलट भी जाएंगे। और ये हमारे बहुत ही फ्लफ़ी फ्लफ़ी और क्रिस्पी से sabudana vada जो कि हमने बिना भिगोए बनाए हैं तैयार हो जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप इन वड़ों को गरम-गरम ही सर्व करें, क्योंकि ठंडे होने के बाद ये थोड़े से सोगी हो जाते हैं, तो इन्हें गरम-गरम सर्व करें। ये बन गए हमारे tasty से मज़ेदार से sabudana vada. इसके साथ ही हम दूसरी रेसिपी जो बनाने जा रहे हैं वो हम बना रहे हैं सिंघाड़े के आटे के साथ। सिंघाड़े का आटा यूज़ कर सकते हैं, कुट्टू का आटा यूज़ कर सकते हैं। आधा कप मैंने सिंघाड़े का आटा लिया है, जिसमें कुछ कड़ी पत्ता मैंने बारीक बारीक चॉप करके डाल दिया है। दो हरी मिर्च ली थी, उसको क्रश किया, वो भी डाल दिया। एक गाजर थी, उसको भी ग्रेट किया और इसके साथ डाल दिया। आधा छोटे चम्मच मैंने इसमें डाला है सेंधा नमक, आधा छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसके साथ ही आधा छोटा चम्मच मैं इसमें डालूंगी जीरा। यहाँ पर जीरे का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और जीरा हमारे यहाँ व्रत में खा भी लेते हैं। जितना हमने यहाँ पर सिंघाड़े का आटा लिया था, ठीक हमने उतना ही इसमें पानी मिलाना है, लेकिन थोड़ा ध्यान से आराम आराम से हम इसमें पानी मिलाएंगे। वैसे इस आटे में लम्स नहीं पड़ते हैं, लेकिन फिर भी हम पानी इसलिए थोड़ा सा रुक रुक के डालेंगे ताकि ये बैटर जो है बहुत पतला नहीं हो जाए। हमने इसका बैटर इतना पतला बनाना है जैसे हम बेसन का चीला बनाते हैं या सूजी का चीला बनाते हैं ना, जो सूजी का चीला हम थोड़ा सा पतला बैटर में बनाते हैं, तो हमने ठीक पतला बैटर इसका तैयार करना है ताकि जब हम इसको तवे पर फैलाएं तो हमें फैलाना ना पड़े, अपने आप ही फैल जाए। ज़रूरत लगेगी तो दो से तीन चम्मच पानी हम इसमें और मिक्स कर देंगे। इस आटे की हम बनाने वाले हैं चीले, और चीला जो हम बनाएंगे इसके लिए हमने आलू यहाँ पर यूज़ नहीं किया है, क्योंकि व्रत में बहुत सारी आलू की रेसिपी हो जाती है, तो मुझे लगा ये सिर्फ सब्जियों के साथ ही हम बनाते हैं, तो मैंने यहाँ पर इसको गाजर के साथ ही तैयार किया है।
तवे को तेज गरम करेंगे। तवे पर हमने थोड़ा सा घी फैलाया है। जैसे ही तवा तेज गरम हो जाए इतना कि इसमें हल्का सा धुआं उठने लगे, तो हम पहले जो हमने ये घोल बना कर रखा पहले साइड में डालेंगे। साइड में तवे पर पहले डालने से जो चीला है हमारा पूरा गोल बनेगा और बीच में जहाँ पर हमारी जगह होगी वहाँ पर थोड़ा सा इसको फैला देंगे। इसको किसी भी स्पैचुला से फैलाने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ही फैल जाता है। गैस की फ्लेम को हमने तेज़ रखा है। जब आपको लगे कि ऊपर से सूख गया है तो हम उसके ऊपर थोड़ा सा घी और लगाएंगे। इसको अलट पलट के हमने अच्छी तरह से अब पूरा दोनों तरफ से क्रिस्पी और गोल्डन कर लेना है और इसके बाद हमने इसको भी गर्मा गर्म सर्व करना है। इस चीले को आप लंच में सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आपको रोटी बनाने की टेंशन नहीं होगी और हमारा ये चीला भी बहुत मज़ेदार तैयार हो जाएगा। अब तीसरी और सबसे मज़ेदार सी रेसिपी वो है जो कि ऐसी है जो कि जिन्होंने व्रत नहीं भी रखा होगा उनको भी पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को हम बना रहे हैं आलू और सिंघाड़े के आटे के साथ ही। यहाँ पर मैंने लिए हैं दो आलू, उनको अच्छी तरह से मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। इसके ग्रेट करने के बाद हमने इसको इतना धोना है कि इसका स्टार्च पूरी तरह से निकल जाए, यानी कि तीन चार बार हम इसको खुले पानी से धो लेंगे और इस तरह से हमने आलू को निचोड़ लेंगे। जब पानी हमारा बिल्कुल साफ़ लगने लगेगा, हमने यहाँ तक इसको धोना है। धोने के बाद आलू को हम अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे और इसको उसी बाउल में वापस से ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हमने इन आलूओं को धोया था। दो से तीन आलू में ही ये इतने सारे पकोड़े बन जाते हैं कि आपकी पूरी फैमिली के लिए, चार से पाँच मेंबर के लिए ये पकोड़े पूरे हो जाते हैं। हमने मोटे वाले ग्रेटर से आलू को ग्रेट किया, इसमें डाला आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच ही मैंने इसमें डाला है जो साबुत धनिया होता है उसको मैंने हल्का सा क्रश कर लिया था उसको। आधा चम्मच इसमें जाएगा सेंधा नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर डाला है ग्रीन चिली जिसको मैंने मिक्सी में पहले से ही क्रश कर लिया था, और कुछ कड़ी पत्ता। यहाँ पर कड़ी पत्ता हम व्रत में खा लेते हैं तो कड़ी पत्ते लिए हैं और इनको बारीक बारीक चॉप करके हमने इसके साथ ही मिक्स कर दिया है। अब एक बार हम इस पूरे मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे, बिना कुछ मिलाए, बिना पानी मिलाए, बिना कोई भी आटा मिलाए हम इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है सिंघाड़े का आटा। आप कुट्टू का आटा भी ले सकते हैं, कुट्टू के आटे से भी बहुत क्रिस्पी बनते हैं और जो समाक के चावल का आटा होता है उसके साथ भी इसको बना सकते हैं, उससे भी ये बहुत tasty बनते हैं। और पहले इसको बिना पानी मिलाए ही हम इसको अच्छी तरह से आलू के साथ मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ज़रूरत लगेगी तो एक दो चम्मच हम पानी इसमें मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हमने जो आटा है ना, आटा बहुत ज़्यादा नहीं लगाना, ना ही पानी ज़्यादा डालना है। हमने सिर्फ आटा इसके अंदर इतना डालना है, जो हमने सिंघाड़े का आटा डाला है वो सिर्फ इतना डालना है कि आलू के अंदर एक बाइंडिंग आ जाए, बस इतना ही डालना है, इससे ज़्यादा हमने आटा बिल्कुल नहीं डालना। और इसके बाद इसमें कढ़ाई में हमने पकोड़े की शेप नहीं देनी, अनइवन से ही ऐसे ही फैलाना है, थोड़ा सा हाथ से फैलाते रहेंगे, कहीं पर इकट्ठे हो जाएंगे, कहीं पर इसके लच्छे लच्छे से रहेंगे। तो इसी तरह के हमें अनइवन से पकोड़े चाहिए।
और इन पकौड़ों को भी हमने गैस की फ्लेम को तेज़ रखना है और तेज़ फ्लेम पर ही हमने इनको फ्राई करना है। बहुत जल्दी बन जाते हैं, यानी कि नाश्ते में अगर आप सोच रहे हैं ना आज NAVRATRI में चाय के साथ क्या बनाया जाए, तो ये पकौड़े उन्हीं में से एक आसान सी रेसिपी है जो कि फटाफट से बन जाएंगे और ज़्यादा मेहनत भी नहीं होगी। और साथ ही मैंने चाय भी गैस पर रख दी है ताकि पकौड़ों के साथ साथ चाय भी हमारी तैयार हो जाए। और 5 से 7 मिनट में हमारे ये गर्मा गर्म पकोड़े बनकर तैयार हैं। तो आपको मेरी आज की तीनों रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको सबसे ज़्यादा कौन सी रेसिपी पसंद आई। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, इन्हें लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएं। मिलते हैं इसी तरह की और भी बहुत सी मज़ेदार सी, tasty सी, आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी NAVRATRI।